हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 Lesson 12 प्राचीन यूनानी सभ्यता पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये लेसन इंपॉर्टेंट है। इस लेसन के अंदर में मेनली तीन क्वेश्चन बनते हैं। इन तीन क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके इस बार जो मार्च में Exam हुआ था उसके अंदर में आया हुआ था, तो इंपॉर्टेंट है लेसन, ठीक है। इस लेसन के अंदर में बात करें क्या क्या क्वेश्चन बनते हैं, तो पहला क्वेश्चन आ जाता है आपका आरंभिक यूनानी सभ्यता का। आरंभिक यूनानी सभ्यता किस प्रकार का था, ये क्वेश्चन बन जाता है। दूसरा जो क्वेश्चन बनता है दोस्तों, वो बनता है आपका दास प्रथा को, मजदूर प्रथा या दास प्रथा आप कह लो, उसके ऊपर में बन जाता है क्वेश्चन। इसका रीजन क्या होता है कि यूनान के अंदर में जो दास प्रथा था वो बहुत ही बड़े स्तर पर था, ठीक है। यूनान के समय पे ही साथ साथ रोम रोमन सभ्यता में भी दास प्रथा देखने के लिए मिलता है, पर दोनों में थोड़ा बहुत अंतर था, ठीक है, जिसके कारण से यहाँ पे क्वेश्चन बनता है दास प्रथा का। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रह जाता है, ठीक है। और ये मार्च के जो भी Exam हुआ था आपका, ठीक है, मार्च 2022 के अंदर में, इसके अंदर में ये क्वेश्चन आया हुआ था। तीसरा जो क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों, दार्शनिक विचारों के ऊपर में बन जाता है कि जो भी दार्शनिक विचारक आए, ठीक है, उन्होंने यूनानी सभ्यता को लेकर क्या कहा, उन्होंने क्या विचार व्यक्त किया, उसको लेकर एक तीसरा क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम अपने बुक का क्वेश्चन सेगमेंट को भी देखें, ये बुक दोस्तों आपको IGNOU की वेबसाइट पे मिल जाएगा, ठीक है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। सॉफ्ट कॉपी है मेरे पास, ठीक है, तो मैं इसको डायरेक्टली पढ़ाने वाला हूँ आपको। तो यहाँ पे आप देखोगे अपने क्वेश्चन सेगमेंट का, तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन यही दे रखा है आरंभिक यूनानी सभ्यता का, जिसको मैं करवाने वाला हूँ आपको। इसकी अगर हम बात करें तो यूनानी सभ्यता, जो आरंभिक यूनानी सभ्यता थी, मेनली तीन पार्टों में बांटी हुई थी, ठीक है, तीन सभ्यताओं में बांटा हुआ था। पहला सभ्यता की अगर हम बात करें तो मीनोआई सभ्यता कहा जाता था, ठीक है, अभी मैं ऊपर वो दिखा दूंगा आपको। और दूसरी सभ्यता था माइसियाई सभ्यता के नाम से जाना जाता था। तीसरा अंधकार युग के नाम से जाना जाता था। तो इन तीनों सभ्यता को जब हम पढ़ेंगे और डिफाइन करेंगे तो पूरा ये वाला क्वेश्चन जो कह रहा है ना, संक्षिप्त परिचय दीजिए यूनानी सभ्यता का, वो यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि यूनानी सभ्यता एक था और उसके अंदर से तीन सभ्यता अलग अलग सभ्यता निकल रही थी, ठीक है, समझ में आता है ये वाला। ऐसे दूसरा क्वेश्चन की ओर हम देखें रफली, तो यहाँ पे ईडियन और ओडिस करके जो दो थी, एक किताब थी, इनके ऊपर में पूछा गया क्वेश्चन, ये टिप्पणी लिखने वाला है। और लीनियर बी लिपि करके ना एक भाषा था, जैसे हिंदी होता है, इंग्लिश होता है ना, उसी तरह की एक लैंग्वेज थी जो यूनानी सभ्यता के अंदर में हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो उस समय की जो लैंग्वेज थी उसको लीनियर बी कहा गया, ठीक है। मतलब यूनानी सभ्यता के अंदर में नहीं, जो ये तीन अलग अलग सभ्यता जो मैं पढ़ाने वाला हूँ ना, उसके अंदर में आता है, जो मैं अभी बताऊंगा तो आपको वहां पे समझ में आ जाएगा। तीसरा क्वेश्चन को ऐसे हम रफली देखें तो संप्रभात वर्ग और किसानों को लेकर बन जाता है क्वेश्चन। ये भी क्वेश्चन बनता है, अच्छा है क्वेश्चन है, ठीक है, पर अक्सर ये Exam में उतना ज़्यादा अट्रैक्शन का केंद्र नहीं बनता Exam में। रीज़न क्या होता है कि आप इस क्वेश्चन को अगर देखते हो तो नॉर्मली संप्रभात वर्ग और किसान वर्ग के जो संघर्ष हुआ, दो अलग अलग वर्गों के बीच में जो संघर्ष है उसको लेकर क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो संप्रभात वर्ग जो थे वो क्या थे, वो संपन्न वर्ग के तौर पे देखा गया, जिसमें राजनीतिक संपन्नता थी, ठीक है, राजनीतिक अधिकार थे उनके पास में, ठीक है, खेत घर जायदाद जो भी चीजें होते हैं वो थे। पर किसानों के पास वो सब चीजें नहीं थी। किसानों के पास खेती के लिए जमीन नहीं था, छोटे किसान हुआ करते थे और ऋण के बोझ के तले, मतलब उधारी के बोझ के तले दबे हुए थे।
ठीक है, खाने पीने का उनके पास उतना ज़्यादा मात्रा नहीं था, ठीक है, वो ज़्यादातर उन्हें मतलब रोजगार गुलाम के तौर पे वर्क करते थे, ठीक है, वो गुलाम रहते थे तो उनके जो बच्चे होते थे, आने वाली पीढ़ियाँ होती थी, वो भी गुलाम के तौर पे वर्क करती थी। यहाँ पे और किसानों की ज़मीन छीन ली जाती थी, ठीक है, वो दूसरों की ज़मीन पे बंधुआ मजदूरी एक तरह का करते थे, ठीक है, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन में बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे चौथा क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे डेनियस लीग और दैम के बारे में आ जाता है। ये एक तरह के राजनीतिक विचारधाराएं थी, ठीक है, जो अलग अलग कंडीशंस में उपयोग में लाई गई, ठीक है, उसको लेकर बनता है। तो कुछ खास है नहीं ये क्वेश्चन। तो मेनली इस सेगमेंट में जो देखोगे, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, तीन क्वेश्चन बनते हैं। तो पहला आ जाता है आपका यूनानी सभ्यता वाला एक क्वेश्चन, ठीक है, दूसरा यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है आपका दास प्रथा का, यूनानी दास प्रथा का, ठीक है, तो ये दूसरा क्वेश्चन आपका आ जाता है। और तीसरा हो जाता है यूनानी दार्शनिक विचारों का, जो यूनानी दार्शनिक विचार आए थे, विचारक आए थे, उनको लेकर बन जाता है। तो ये तीन क्वेश्चन हम पढ़ने वाले हैं, अच्छे से डिटेल में समझेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। और रिक्वेस्ट करूंगा अगर आपको कहीं पे कोई चीज़ें समझ में नहीं आ रही है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप जाके विजिट कर सकते हो, वहाँ पे हमें जाके पूछ सकते हो कोई भी डाउट हो। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं दे दूंगा, वहाँ से आप Join कर सकते हो, वहाँ पे भी डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हो। लास्ट रिक्वेस्ट दोस्तों, आप सभी स्टूडेंट्स जो भी वीडियो देख रहे हैं अपनी नोटबुक लेकर बैठे, उससे फ़ायदा क्या होगा कि जो भी मैं पॉइंट्स बोलूँगा आप लिख पाओगे, ठीक है। अपनी बुक लेकर बैठे जिससे आपको समझ में आएगा कि हाँ इसी बुक से पढ़ रहे हैं। सॉफ्ट कॉपी आपको IGNOU की वेबसाइट पे मिल जाएगी, तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर हमारी वीडियो वैल्यूबल लगती है आपको तो हमारी वीडियो को जरूर सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपना पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन कहता है आरंभिक यूनानी सभ्यता को लेकर कि आरंभिक यूनानी सभ्यता थी क्या, ठीक है। तो प्राचीन सभ्यताओं में से एक सभ्यता के तौर पर हम यूनानी सभ्यता को देखते हैं और यूनानी सभ्यता एक तरह से सांस्कृतिक विकास की सभ्यता मानी गई, ठीक है। क्योंकि जब आप ना कोई मूवी देखते हो, जैसे मान लो पुरानी मूवी देखते हो हंड्रेड डीसी करके, ठीक है, तो उसमें क्या होता था, सपाटा, एथेस के बारे में आप पढ़ते होगे, ठीक है, यूनानी सभ्यता के बारे में पढ़ते होगे, जो जितने भी पॉलिटिकल के गुरु हुए, अरस्तु, प्लूटो, सुकरात, ठीक है, वो कहीं ना कहीं संबंध रखते थे यूनान से, ठीक है। तो उसके कारण से बहुत सब प्राचीन सभ्यताओं के तौर पे एक सभ्यता मानी जाती है यूनानी सभ्यता। यूनानी सभ्यता को स्टडी जब हम करते हैं तो यहाँ पे मेनली यूनानी सभ्यता के अंदर में तीन सभ्यता आती है। कौन कौन सी? तो मीनो आई सभ्यता, ठीक है, मीनो आई सभ्यता, दूसरा हो जाता है माइसीनियाई सभ्यता और तीसरा हो जाता है अंधकार युग, ठीक है। तो एक एक करके करते हैं हम यहाँ पे। पहला अगर हम यहाँ पे बात करें मीनो आई सभ्यता प्राचीन यूनान की सबसे पुरानी सभ्यता थी भाई। कौन सी थी? सबसे सबसे पुरानी सभ्यता, ठीक है, सबसे पुरानी सभ्यता के तौर पे मानी गई। दूसरा यहाँ पे पॉइंट यहाँ पे हम बात करें तो दूसरा पॉइंट यहाँ पे आ जाता है कि कांस्य युगीन सभ्यता माना गया है। कांस्य युगीन मतलब क्या, जहां पे तांबे का उपयोग शुरू हो चुका था, ठीक है, कांस्य युगीन सभ्यता था ये, ठीक है। तो कांस्य युगीन मतलब यहाँ पे तांबे का उपयोग शुरू हो चुका था। इसकी अगर आप टाइम पीरियड देखोगे, यहाँ पे टाइम पीरियड की अगर हम बात करें कि टाइम पीरियड क्या था, तो तीसरी शताब्दी से लेकर ऑलमोस्ट 1400 ईसा पूर्व तक इनका पूरा चलन रहता है, चलता है ये ये वाली सभ्यता।
इनके बारे में हमें जानकारी कहाँ से पता चलता है, तो सर आर्थव, ठीक है, आर्थस करके एक व्यक्ति होते हैं, ठीक है, जो इसकी खोज करते, इसकी खुदाई करते, जिसके बाद हमें इसकी सभ्यता के बारे में सर आर्थस करके उनके तब पता चलता है हमें यूनानी सभ्यता के, मीनोआई सभ्यता के बारे में, यूनान की मीनोआई सभ्यता के बारे में, ठीक है, समझ में आता है। और इन्हीं के मतलब इस सभ्यता का जो पूरा था, इस राजा जो था ना, राजा मिनोस, ठीक है, राजा मिनोस के नाम पर मीनोआई सभ्यता रखा गया। राजा यहाँ का यूनान का जो राजा था क्या नाम था, मिनोस, ठीक है, मिनोस नाम था, उसी के नाम पर यह सभ्यता का नाम रखा गया। इसके बाद हम बात करें दोस्तों, इसके दौरान में जो ये खुदाई हुआ, ठीक है, तो खुदाई के दौरान में कई सारे इसको मतलब ये पता चलता है कि एक तरह का राजनीतिक केंद्र था, ठीक है, राजनीतिक केंद्र के तौर पे इसको जाना गया। साथ साथ में इसको व्यापारिक केंद्र के तौर पे भी इस सभ्यता को जाना गया कि ये व्यापारिक केंद्र के तौर पे था, ठीक है, व्यापारिक केंद्र के तौर पर इसको ज्ञात किया गया। यहाँ पर भेड़ पालन, ऊन प्राप्त करने के लिए किया जाता था। साथ साथ में लोग गेहूं, जूतन और खेती करते थे, गेहूं खेती के तौर पे यहाँ पर उपयोग में लाते थे, ठीक है। और यहाँ पे आप बात करोगे दोस्तों तो व्यापार का पुनः वितरण के कारण से उत्पादन शहर में भेजा जाता था। मतलब जो भी ये उत्पादन करते थे, जो भी उगाते थे या पैदा करते थे, उसको व्यापार के लिए क्या करते थे, शहर में ये इंपोर्ट एक्सपोर्ट एक तरह से करते थे, ठीक है, शहर के अंदर में, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से हमारी पहली वाली सभ्यता हो जाती है। इस सभ्यता की अगर आप बात करोगे तो ये संपर्क मतलब दूसरी सभ्यताओं से संपर्क इनका देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप देखोगे इनका मिस्र से संपर्क, इनका मिस्र से संबंध था, ठीक है, मिस्र से, अनातोलिया से, लेबनान से, लेबनान के जो समुद्री तट थे वहां से व्यापार के लिए लेन देन, ठीक है, एजियन, एजियन से भी ये संबंध रखते थे, समुद्री रास्ते से आना जाना हुआ करता था। तो इस तरह से समुद्री रास्तों की भी खोज इन्होंने कर ली थी, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये चलता है। इस सभ्यता का आसपास जो समाप्त होने का जो टाइम पीरियड था, जैसे मैंने बताया यहाँ पे स्टार्टिंग में कि तीसरी सभ्यता से शुरू होती है, तीसरी शताब्दी से, और 1400 तक चलता है। तो जो इसकी पतन होने का जो टाइम रहता है वो 1400 ईसा पूर्व का टाइम पीरियड हम मान के चलते हैं, ठीक है, समझ समझ में आता है। और पतन कैसे हुआ, इसका एक कारण भी बनता है। जैसे मैंने कहा कि 1400 में पतन हो गया, तो पतन हुआ कैसे, तो पतन होने के लिए क्या क्या कहा जाता है कि जो एक्सियन करके दक्षिणी एक्सियन थे, दक्षिण एक्सियन के अंदर में क्या हुआ, ज्वालामुखी विस्फोट होता है, उसके कारण से माना गया कि इसका पतन हुआ होगा, ठीक है। 1400 के करीब में, 1400 ईसा पूर्व के करीब में क्या होता है, ज्वालामुखी विस्फोट बहुत बड़े स्तर पर किया जाने होने होने लगता है, उसके बाद इसका पतन देखने के लिए हमें मिलता है दोस्तों, ठीक है। यूनानी सभ्यता का हमें पहला वाला समझ में आता है, अब दूसरा वाला करते हैं फटाफट इसको रफ करके। अगर दोस्तों आपको कहीं पे भी कोई चीज़ समझ में ना आ रहा हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का लिंक मिल जाएगा, वहां से हमें ज्वाइन करके आप कमेंट करके पूछ सकते हो। यहाँ पे अब दूसरा समझ जो सभ्यता आ जाता है माइसीनियाई सभ्यता, माइसीनियाई सभ्यता की अगर हम बात करें दूसरा वाला, तो माइसीनियाई सभ्यता कहा जाता है कि भैया इसका जो टाइम पीरियड था वो 1600 से लेकर 1200 ईसा पूर्व तक रहा, ठीक है, 1600 से लेकर 1200 ईसा पूर्व तक रहता है, ठीक है। इसके बीच में जो इसका मतलब पूरा जो खुदाई का जो काम था हेनरिच, ठीक है, हेनरिच सेलमैन के द्वारा किया गया था, ठीक है, हेनरिच सेलमैन के द्वारा किया गया था, ठीक है, हेनरिच सेलमैन के द्वारा किया गया। और इसकी बारे में जो जानकारी हमें मिलती है, ठीक है, वहाँ के जो स्थल मतलब खुदाई से हमें हेनरी सेलमैन ने जो खुदाई करी थी उसके थ्रू ही हमें इसके बारे में जानकारी हमें देखने के लिए मिलती है। इस सभ्यता का जाम नाम जो था मिसी माइसीनियाई स्थल के नाम पर पड़ा है। वहाँ पे जो माइसीनियाई स्थल था उसके नाम पर ही इस सभ्यता का नाम रखा गया। इसके प्रमुख केंद्र देखोगे, जो इस सभ्यता के आसपास के जो प्रमुख केंद्र थे, ता, ताइरीनियस हो गया, पिलोस हो गया, थेब्रस हो गया, ठीक है, इस तरह से नोआस हो गया, ये प्रमुख केंद्र के तौर पे जाने गए दोस्तों, ठीक है। अलग अलग राज्यों में भी इनका शासन देखने के लिए मिलता है, इस सभ्यता का फैलाव देखने के लिए मिलता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो जो सरदार वंशक थे वो शाही पदवी धारण करते थे, जो भी सरदार हुआ करते थे, ठीक है, वो क्या करते थे, शाही पदवी धारण करते थे, एक तरह से उपाधि धारण करते थे अपने आप में, ठीक है। किलाबंदी, इनके जो महल हुआ करते थे तो किलेबंदी के लिए सेफ में होते थे। किलाबंदी का कारण क्या होता था, सुरक्षा मेन कारण माना जाता था किलाबंदी का, ठीक है। और यहाँ पे आप देखोगे किलाबंदी करते थे, शक्तिशाली योद्धा हुआ करता था। यहाँ पे शासकीय जो वर्ग था, शासकीय वर्गों में संप्रभात जो लोग हुआ करते थे उनको शामिल किया जाता था। संप्रभात मतलब एक जमींदार प्रथा के तौर पे जमींदार जो लोग हुआ करते थे, धनवान जो लोग हुआ करते थे, उनको शासकीय वर्ग में शामिल किया जाता था। नौकरशाही व्यवस्था यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है पूरी तरह से, ठीक है, कि नौकरशाही व्यवस्था विस्तृत थी। साथ साथ में देखोगे विदेशी व्यापार का संकलन था, विदेशी व्यापार यहाँ पे किया जाता था, ठीक है, विदेशी व्यापार बड़ी मात्रा में यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। सोने चांदी तांबा टीन का निर्यात दूसरे जगह से किया जाता था, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह भेजा लाया जाता था, ठीक है। मिसिनियाई जो सरदार हुआ करते थे वो मधुमक्खी के छत्ते के आकार के मकबरे बनाए जाते थे। उनके मरने के बाद में जो मकबरे बनाए जाते थे वो एज लाइक मधुमक्खी का छत्ता जो होता है ना, उसके तरह के मकबरे वहां पे बनाए जाते थे। और वो मकबरे किसके संकेत होते थे, एक तो उनके मर गए उनका संकेत होता था, दूसरा धन जितना जो ज्यादा धनी है उसका संकेत होता था, क्योंकि उसमें धन जायदाद भी डाला जाता था, ठीक है। और सरदारों के पास बहुत सारा धन होता था, इसका अनुमान लगाया जाता है दोस्तों, ठीक है। और लोग लिखना जानते थे, ठीक है। यहाँ पे हमें इसका कई सारे प्रमाण मिलते हैं कि जो लोग थे ये माइसीनियाई सभ्यता के जो लोग थे वो क्या करते हैं, लिखना पढ़ना जानते थे, ठीक है। यहाँ पे ही जो एक लिपि विकसित हुई जिसको लीनियर बी के नाम से जाना गया, ठीक है, लीनियर बी के नाम से जाना गया। जो भी मैंने आगे बताया था ना, यहाँ पे देखोगे आप अठारहवां जो हमारा पेज था लास्ट एकदम क्वेश्चन पेपर पे, यहाँ पे लीनियर बी करके एक आया हुआ था, ये लीनियर बी, ठीक है। तो ये लीनियर बी क्या था, एक लिपि था जो मिसिनियाई सभ्यता के अंदर में यूज की जाती थी, लोगों के द्वारा लिखी जाती थी, ठीक है। तो ये लीनियर बी लिपि थी, ठीक है, जो पढ़ना लिखना जान चुके थे, इसके इस लिपि के थ्रू हमें पता चला कि ये जान चुके थे, ठीक है। और ये पढ़ा गया, डिकोड किया गया, उसके बाद हमें पता चला कि अच्छा ये लिपि थी, इनकी ये भाषा थी, ठीक है, इस तरीके से हमें समझ में आया। इसको पढ़ा किसने, तो नाइन उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ बानवे के अंदर में माइकल वेरियट्स, वेरिट्स करके ना, वे, वेंट्री, माइकल वेंट्री करके एक व्यक्ति थे, उन्होंने इसको लिपि को डिकोड किया, पढ़ा, ठीक है, जिसके बाद पता चला कि ये लीनियर बी करके क्या है, लिपि है, ठीक है, एक भाषा है, इसको हमने समझ में आता है। बारह सौ ईसा पूर्व के पूर्व में मुद, मतलब इस समझ जो ये पूरा जो सभ्यता था, ठीक है, बारह सौ ईसा पूर्व के आसपास में सभ्यता क्या हुआ, पतन के कगार पे पहुंचने लगा, ठीक है। पतन का जो कारण अगर देखने के लिए मिलता है तो डोरियस जो विदेशी आक्रमण हो रहे थे, डोरियस विदेशी आक्रमण हुए, डोरियाई डोरियस जो आक्रमण हुए उसके थ्रू इनका पतन देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। सोलह सौ ईसा पूर्व में इनकी शुरुआत होती है, बारह सौ ईसा पूर्व तक जाते जाते पतन हो जाता है। पतन होने का कारण क्या माना जाता है, तो विदेशी आक्रमण, ठीक है, या फिर डोरियाई आक्रमण जो होते हैं, डोरियस आक्रमण हो, जो आक्रामक हुए उसके कारण से ये पतन होते हुए चल दिखता है, ठीक है। समझ में आता है माइसीनियाई सभ्यता के बारे में। तीसरा सभ्यता जो हमारा आ जाता है दोस्तों, अंधकार युग के नाम से जाना गया। अब इसको अंधकार युग क्यों कहा जाता है, क्योंकि इस सभ्यता के बारे में ज्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है, ठीक है, एग्जैक्ट जानकारी उपलब्ध नहीं है, जिसके कारण से हम इसको क्या कहते हैं, अंधकार युग कहते हैं। और इस सभ्यता के अंदर में बहुत सारी चीजें परिवर्तित होते हैं, किस प्रकार से, जनसंख्या में गिरावट होती है, ठीक है। यहाँ पे हम तीसरा देख लेते हैं अंधकार युग, ठीक है, तीसरा अंधकार युग। अंधकार युग की बात करें तो अंधकार युग का जो पूरा टाइम पीरियड था, ठीक है, वो बारह सौ से लेकर आठ सौ का रहता है पूरा, ठीक है, आठ सौ ईसा पूर्व तक का काम टाइम पीरियड था, अंधकार युग कहा गया, ठीक है। मिसीनियाई शहर के पतन होने के बाद इस युग का शुरू होता है। लीनियर बी जो यहाँ पे भाषा था, जो अभी मैंने बताया कि माइसीनियाई सभ्यता के अंदर में क्या लिपि का खोज हो चुका था, लोग लिखना पढ़ना जानते थे, पर यहाँ पे जब अंधकार युग की शुरुआत होती है तो ये जो लीनियर बी, लीनियर बी करके जो लिपि थी वो लुप्त हो चुकी थी, गायब हो चुकी थी उस समय तक। इस समय की जानकारी के बहुत कम स्रोत उपलब्ध हैं, जिसके कारण इसको अंधकार युग भी कहा जाता है, ठीक है। ये टोटल जो चार शताब्दी तक ये युद्ध कायम रहा और आठ सौ ईसा पूर्व के तक जाते जाते, ठीक है, इसका अंत होना शुरू हो जाता है, ठीक है, ईसा पूर्व आठ सौ ईसा पूर्व तक जाते जाते अंत होना शुरू हो जाता है। इस सभ्यता के अंदर में दो प्राचीन यूनानी काव्य, ठीक है, ग्रंथ मिलते हैं, जिसको इलियड और ओडिय, ओडियस कहा जाता है, ठीक है। क्या नाम था, इलियड, इलियड, इलियड और ओडियस, ओडिसी, इलियड और ओडिसी के नाम से, ओडियस ओडिसी के नाम से ये दो ग्रंथ मिलते हैं, जिसके थ्रू ही हमें यहाँ पे अंधकार युग के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। इसकी रचना किसने करी थी, तो होमर ने करी थी, अगर क्वेश्चन आ जाता है ना होमर के द्वारा जो ग्रंथ लिखे गए उसके आधार पर आप यूनानी सभ्यता को बताओ, तो आप होमर के द्वारा जो लिखे गए थे उसके आधार पर आप किसको बताओगे? अंधकार युग को बताओगे, क्योंकि 1200 से लेकर 1800 के बीच का जो टाइम पीरियड था वो टोटल क्या माना गया? अंधकार युग माना गया, जिसके अंदर में लीनियर भी लुप्त हो चुका था। लीनियर भी क्या था? तो लीनियर भी एक लिपि का शैली थी, जिस तरह हिंदी होती है इंग्लिश होती है उसी तरह से लीनियर भी था, ठीक है। 800 ईसा पूर्व के करीब करीब में इसका पतन शुरू हो चुका था, ठीक है। और होमर के द्वारा दो ग्रंथ लिखे गए जिसको ईडी ईडिलियन और ओ, ओडिसी कहा गया, ठीक है, समझ में आता है। इसकी बात करें दोस्तों तो यहाँ पे इसको भी दो पार्टों में बांटा गया। इन दोनों ग्रंथों को ना स्टडी करने के लिए जो वैज्ञानिक थे, जो इतिहासकार थे, उन्होंने दो पार्ट में बांटा, जिसके अंदर में पहला पार्ट की अगर हम बात करें तो पहला पार्ट था 1200 से लेकर सन 1200 से लेकर 1050 ईसा पूर्व तक का, ठीक है, ईसा पूर्व तक का, 50 ईसा पूर्व का। इसमें अंदर हमें बात किया गया कि जो ये पूरा शहरी केंद्र, जो जितने भी शहरी केंद्र थे, शहरी केंद्रों का पतन हो रहा था, ठीक है, शहरी केंद्रों का पतन होना शुरू हो चुका था, जनसंख्या जो थी घटने लग गई थी, ठीक है, जनसंख्या घटने लगी थी। साथ साथ में दोस्तों जनसंख्या घटते हुए व्यापार की जो स्थिति थी, विदेशी व्यापार, वो नीचे गिर रहा था। और ये इसके बाद में पुरातात्विक साक्ष्य भी यहाँ पे उतनी ज़्यादा उपलब्ध नहीं थी, और जो भी साक्ष्य मिले, पुरातात्विक साक्ष्य मिले, उसमें ग्रामीण बस्तियां, शहरी बस्तियां, उसका पतन दिखाया गया है, घटते हुए दिखाए गए। जो संख्या थी, आकार थे, आकार संख्या वो घटता हुआ दिखाया गया, आकार धीरे धीरे बस्तियों का छोटा होता चला गया। ये हमें यहाँ पे समझ में आता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे जो घर के आकार हुआ करते थे वो छोटे हुआ करते थे, टीन कासा के बने हुए होते थे, ठीक है। जो टीन कासे ये सब थे बाहर विदेशों से मंगाया जाने लगा, ठीक है, विदेशी बाहरी व्यापार का साधन बनाइए इस इस वाले फर्स्ट वाले टाइम पीरियड के अंदर में। अगर आप दूसरे टाइम पीरियड की बात करते हो, यहाँ पे जो दूसरा वाला, ठीक है, तो दूसरा टाइम पीरियड यहाँ पे आ जाता है 1050 से लेकर 800 के बीच का, ठीक है। यहाँ पे दूसरा टाइम पीरियड हम ले लेते हैं 1050 से लेकर 800 के बीच का, ठीक है। तो इस टाइम पीरियड के अंदर में जो आप हम देखें तो इस टाइम पीरियड के अंदर में क्या हो जाता है कि जो आसपास की यूनानी नई सभ्यता का शुरुआत हो जाता है, यूनानी नई सभ्यता, नई यूनानी सभ्यता का शुरुआत हो जाता है, ठीक है। इनकी अर्थव्यवस्था सक्षम बनने लगती है, ठीक है, और इनकी जो सामाजिक ढांचे का उसका सूत्रपात किया जाने लगता है, एकदम सही सुचारू रूप से सामाजिक व्यवस्था का निर्माण होता है, ठीक है। इनका लोह प्रौद्योगिकी का विस्तार होता है, ठीक है। आधुनिककरण की ओर बढ़ते हैं, लोह संक्रमण, जहां पे लोगों, लोह संक्रमण मतलब क्या, लोहे का उपयोग बड़े स्तर पर किया जाने लगता है, इसके बारे में हमें समझ में आता है, ठीक है। और इनका जो विस्तार था, तांबा, टीन, ये सब लोग अब प्राप्त नहीं कर रहे थे, इसके अलग अलग जगह पे लोहे का विस्तार होना शुरू हो चुका था, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा तीसरा वाला जो पॉइंट था उसको खत्म कर देते हैं हम दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे हमने पहला क्वेश्चन पढ़ा प्रारंभिक आरंभिक यूनानी सभ्यता के बारे में, जिसके अंदर में तीन अलग अलग सभ्यता आती हैं, मीनोआई सभ्यता, माइसीनियाई सभ्यता और अंधकार युग। अगर ये पूछता है कि यूनानी सभ्यता क्या है तो उसके अंदर में आप तीनों बता दोगे जो मैंने तीनों यहाँ पर आपको बताया था। अब हम यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं दास, मजदूर दास प्रथा के बारे में। मजदूर दास प्रथा के बारे में अगर बात करें दोस्तों, थोड़ा सा रफ कर लेते हैं पहले।
ये जो मजदूर दास वाला क्वेश्चन है दोस्तों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी जो मार्च में Exam हुआ था आपका, ठीक है, तो उस मार्च के Exam में आया हुआ था, बहुत सारे बच्चों का ये वाला क्वेश्चन छोड़ के आया, बहुत सारे बच्चों ने करके आया, क्योंकि जो मैंने फाइव ईयर्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाया था उसके अंदर मैंने ये तीन चार बार ये वाला क्वेश्चन करवाया था, तो जिन बच्चों ने वीडियो देखा था उन्होंने किया था, अदरवाइज बहुत सारे बच्चों ने छोड़कर आए थे, ठीक है। तो मैं कहूँगा कि जो भी हमारी वीडियोस हैं आप उसको रेगुलर बेसिस से फॉलो करें, जिससे आप उसको चीज़ें समझ पाएँ। देखो यूनानी सभ्यता के अंदर में जो दास व्यवस्था था, दास व्यवस्था वो पूरी अर्थव्यवस्था क्या क्या था, सार था, आधार था, ठीक है। उनकी अर्थव्यवस्था किस पे निर्भर थी, दास व्यवस्था पे निर्भर थी। क्यों निर्भर थी कि इन दासों से क्या किया जाता था, उत्पादन के कार्य करवाए जाते थे, ठीक है। उत्पादन के जो भी कार्य होते थे ना दास ही करते थे, इसके कारण से अर्थव्यवस्था का पूरा डिपेंडेंसी दास पे था, ठीक है। दासों का यहाँ पे पहली बार उपयोग देखने के लिए मिलता है इतने व्यापक स्तर पर। पूरे विश्व के अंदर में दासों का जो उपयोग था वो यहीं पर सबसे पहले देखने के लिए मिलता है। इसके बाद की अगर आप बात करोगे तो रोम सभ्यता जब आप पढ़ोगे ना आगे आने वाले चैप्टर में, तो रोम सभ्यता के अंदर में भी आपको दास का उपयोग देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे पहली बार जो दास बनाने का प्रचलन शुरू होता है उसमें महिलाओं को दास बनाया जाता है, ठीक है, महिलाओं को सबसे पहले दास बनाया जाता था। और जो भी अधिकारी वर्ग हुआ करते थे, अधिकारी वर्ग, उनकी जरूरत के हिसाब से, ओहदे के हिसाब से दासों को नियुक्ति की जाती थी। जैसे मान लो मेरे घर में दो दास की जरूरत है तो मुझे दो दास मिलेंगे, तीन दास की जरूरत है तो तीन दास मिलेंगे। अधिकारी की ओहदे या नियुक्ति के आधार पर नियुक्ति की जाती थी, दासों की नियुक्ति की जाती थी दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे आप बात करोगे तो दास किस तरह था कि जैसे युद्ध बंदी, अगर मान लो आपने युद्ध किया, युद्ध के अंदर में हार गए, तो युद्ध बंदियों को भी दास बना लिया जाता था, ठीक है। आपने ऋण लिया, कर्जा लिया, कर्जा नहीं दे पा रहे, तभी आपको दास बना लिया जाएगा, ठीक है। और ये मतलब एक तरह से वंशानुगत था। वंशानुगत मतलब किस प्रकार से, अगर मेरे पिताजी दास हैं, ठीक है, अगर मेरे पिताजी दास हैं तो मैं जो पैदा हुआ मैं भी दास ही माना जाऊंगा, क्योंकि मैं उस वहीं पर पैदा हुआ। इनके पास अधिकार नहीं हुआ करते थे, अपने अधिकार नहीं थे, ठीक है। अधिकार मतलब ये किसी तरह का कोई मांग नहीं कर सकते थे, अपने परिवार, नॉर्मल परिवार नियोजन पे वर्क नहीं कर सकते थे कि किस तरह से प्लानिंग नहीं कर सकते थे, जो चल रहा है चलता रहेगा, ठीक है। पूर्वज मतलब आने वाला जो पीढ़ी होगा वो भी दास बनता जाएगा, ठीक है। कृषक वर्ग में बहुत, कृषक मतलब ये कृषि उत्पादी के लिए इनको कृषि उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए यूनान के अंदर में दास का उपयोग होना शुरू हो चुका था, ठीक है, कृषक के लिए। साथ साथ में देखोगे दोस्तों तो हस्तशिल्प हो गया, कारखानों में उपयोग हो गया, तो इन सब के लिए दासों का ना बड़े स्तर पर, व्यापक स्तर पर, बड़े पैमाने पर इनका उपयोग किया जाने लगा। दासों से खेती कराया जाने लगा। परिवार की सख्त जरूरतों के हिसाब से उनको दासों को नियुक्त किया जाता था, हिसाब किया जाता था। जैसे परिवार को, एक परिवार को कितने दास की जरूरत है उनको, और ये नहीं कि सभी परिवार को दिया जाता था दास, जैसे जो बड़े अधिकारी वर्ग होते थे, ठीक है, या फिर जो कुलीन वर्ग होते थे, जो बड़े जो जाति प्रथा के जो लोग थे उनको सिर्फ नियुक्ति की जाती थी। शाही परिवार के जो लोग थे उनको दासों की नियुक्ति की जाती थी, उनके परिवार की जरूरतों के हिसाब से दास की नियुक्ति होता था। व्यक्तिगत इनके पास अधिकार नहीं थे, किसी तरह का कोई अधिकार नहीं था। जैसे आज हम कहते हैं ना फंडामेंटल राइट है, right to speak, right to राइट टू फ्रीडम, ऐसे करके जो हम बोलते हैं, इतने सारे मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स हैं, वो इनके पास नहीं था, ठीक है। ये माता पिता जैसी इनकी स्थिति होती थी, अगर उनके पिता माता जो दास हैं तो अगर उन जो उनके बच्चे होंगे वो भी दास के तौर पे ट्रीट करते थे। यूनानी के अन्य भागों में भी ये प्रथा प्रथा जो थी चल प्रचलित हो चुकी थी, जिसके अंदर में थ्रिलेस, क्रीटे, ओग्रेस, ओ, ओर्गेस, इन इन सब जगहों पे भी ये दास प्रथा हमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। और ये अर्थव्यवस्था का मेन आधार बनता हुआ चला गया था, समाज और अर्थव्यवस्था का ये आधार बन चुका था, ठीक है। एक विशिष्ट प्रकृतिक थी ये यूनानी सभ्यता के अंदर का आधार था, ठीक है, समझ में आता है। तो इस तरीके से हमारा ये दास वाला क्वेश्चन भी हो जाता है, और ये इस बार का जो मार्च में आपका Exam हुआ था इसमें आया हुआ था क्वेश्चन, ठीक है। अब लास्ट हमारा क्वेश्चन जो इस वीडियो का हमारा होने वाला है, थोड़ा सा रफ करते हैं, फिर इसको हम फटाफट समझते हैं और यहाँ पे वीडियो हम अपना एंड करते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों हमारा वीडियो आपको वैल्यूबल लग रहा है, आपको समझ में आ रहा है, क्योंकि अभी मैंने MA History का जो पीछे करवाया था लास्ट फाइव ईयर्स के क्वेश्चन पेपर, बहुत सारे वीडियोस करवाए, तो Exam में बहुत सारे बच्चों को हेल्प मिला उससे, ठीक है। आप भी वीडियो देखिए, आपको भी हेल्प मिलेगी। और अगर आपको वैल्यूबल लगता है हमारी वीडियो तो आप हमारे अपने दोस्तों के साथ में जरूर चैनल को शेयर करें, जिससे आपको चीज़ें बेनिफिट हो और हमें मोटिवेशन मिले और हम और अच्छे से मेहनत कर सकें, आपके सामने और अच्छी वीडियो ला के ला सकें, ठीक है। यहाँ पे जो तीसरा क्वेश्चन आपका बन जाता है दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन कहता है दार्शनिक विचारों के ऊपर में जो यूनानी दार्शनिक विचारक आए उन्होंने क्या लिखा, ठीक है, या यूनान के जो दार्शनिक विचार थे या बाहर से जो भी दार्शनिक विचार थे जिन्होंने यूनान को स्टडी किया, सभ्यता को देखा, उन्होंने उसके बारे में क्या बताया, उसके बारे में बात करें तो यह प्रमुख तौर पर दो विचारकों की बात करते हैं, दो से तीन विचारकों की, जिसमें सबसे पहला आता है प्लूटो, ठीक है। प्लूटो जो प्लूटो था, प्लूटो प्लूटो का जो टाइम पीरियड देखोगे तो 427 से लेकर और तीन सौ सैंतालीस ईसा पूर्व तक का चलता है टोटल, ठीक है। इनके जो गुरु थे वो सुकरात थे, प्लूटो सुकरात के शिष्य थे। इन्हों इन मतलब एथेस के बारे में अगर बात करो, ठीक है, एथेस की एक अकादमी स्थापित करी इन्होंने, एक स्कूल, एक एकेडमी स्थापित करी थी एथेस के अंदर में, ठीक है। एक आदर्शवादी इनको माना जाता था, ठीक है। इन्होंने मस्तिष्क स्वतंत्रता के बारे में बात करी थी, मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ों के इन्होंने विचारधारा रखा था, अपना जो विचार थे उन्होंने व्यक्त किया था। प्लूटो प्लूटो कौन थे? तो अरस्तु के शिष्य थे। फिर उसके उसके प्लूटो कौन थे? तो सुकरात के शिष्य थे, सॉरी माफ करना, प्लूटो कौन थे? तो सुकरात के शिष्य थे, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरा आ जाता है अरस्तु। अरस्तु की बात करोगे तो अरस्तु कौन थे? तो अरस्तु के जो गुरु थे वो प्लूटो थे, अरस्तु प्लूटो के शिष्य थे। अरस्तु का जो टाइम पीरियड देखोगे तो तीन सौ चौरासी से लेकर बत्तीस तक, तीन सौ बत्तीस तक में टाइम पीरियड रहता है पूरा इनका। और ये प्लूटो के शिष्य थे, ठीक है। ये अपने गुरु से भिन्न थे, थोड़े सा अलग इन्होंने आइडियोलॉजी अपनाई, थोड़ा सा अलग विचारधारा रखा इन्होंने प्लूटो ने, ठीक है। और ये कई सारी चीज़ों पे अपने गुरु से असहमत थे, जो प्लूटो ने बोला उससे अरस्तु कई जगह पे असहमत थे, ये देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। वह विज्ञान का विद्यार्थी था, ठीक है। इन्होंने विज्ञान की स्टडी करी, वनस्पति की स्टडी करी, पशुओं के बारे में स्टडी करा। और प्लूटो और अरस्तु दोनों ही निर्णय लेने की प्रक्रिया में जनता की भागीदारी के खिलाफ थे, ठीक है। ये जनता की भागीदारी को नहीं मानते थे, ठीक है। जैसे जनता आज के समय में एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे पाकिस्तान का एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, ठीक है।
पाकिस्तान के अंदर में क्या हुआ, जो प्रधानमंत्री थे इमरान खान, उन्होंने क्या किया, कॉन्स्टिट्यूएंसी असेंबली को भंग कर दिया, ठीक है, जिसमें कोई भी जो इलेक्ट हुआ मेंबर था वो इलेक्ट रहा नहीं, अब अब दोबारा से मतलब एक आम इंसान बन गया, ठीक है, सारी पावर खत्म हो गई उनकी, इलेक्शन खत्म हो गया, ठीक है। अब उन्होंने कहा कि भैया जनता फैसला करेगी, जनता दोबारा से इलेक्ट करेगी, तो मतलब क्या है, पावर किसके पास है चुनने की, जनता के पास है। पर अरस्तु और प्लूटो उसके खिलाफ थे, वो इससे सहमत नहीं थे कि जनता के पास में इसकी निर्णय निर्णय लेने की पावर होनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हमें देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है, समझ में आता है। यूनानी चिंतकों का इतिहास जो है, दर्शन है, गणित हो गया, चिकित्सा हो गया, इनका प्रभाव पूरे यूनान पे बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। मैंने स्टार्टिंग में ही पहला लाइन ही मैंने बोला था, यूनानी सभ्यता के अंदर में जो यूनानी दार्शनिक थे वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव माने गए। स्टार्टिंग से वो बहुत विकसित सभ्यता के तौर पे यूनानी सभ्यता को देखा गया, जिसके कारण से यहाँ पे जो विचारक है उसका रोल भी इंपॉर्टेंट बन जाता है दोस्तों, ठीक है। तो ये पूरा हमारा तीन क्वेश्चन थे जो मैंने करवाया है। आई होप सो आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं पे किसी को डाउट है, कुछ समझ में नहीं आया है तो वो कमेंट करके पूछ सकता है, ठीक है। कई जगह पे आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही होगी तो रीज़न उसका ये है, मदर टंग प्रॉब्लम होती है, तो ट्राई कीजिएगा आपको समझ में आए, बुक अपना लेकर बैठिएगा जिससे समझ में आए, और फिर भी ना आए ना तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप पे मुझे जुड़ सकते हो, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मुझे बात कर सकते हो, आपके डाउट मैं वहाँ पे सॉल्व करूँगा दोस्तों, ठीक है। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर ले और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, जिससे उनको भी बेनिफिट मिले और जो भी स्टूडेंट्स हैं जो देख रहे हैं इस वीडियो को उनको भी बेनिफिट मिले। Friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.